नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूँ सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आप सभी ने सूर्य ग्रहण की कुंडली का राजनीतिक उथल-पुथल तो देख ही लिया होगा और नहीं देखा हो तो वीडियो आप जाकर के देख सकते हैं। हालाँकि वीडियो में कुंडली बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं दिखाई दे रही थी क्योंकि वो फर्स्ट अटेम्प्ट था और कुछ नया करने की कोशिश करते समय प्रॉब्लम्स आना लाजमी है, तो इसीलिए कुछ प्रॉब्लम्स हैं, उसके बाद छोटे-छोटे करेक्शन से ही चीज़ें परफेक्ट बनती हैं। एंड डेफिनेटली ये कुंडली आपको सभी को बहुत अच्छे से क्लियरली दिखाई दे रही होगी एंड डेफिनेटली ये ज़्यादा अच्छे से यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको रिजल्ट देती हुई नजर आएगी। सो, राजनीतिक उथल-पुथल पर जो भी कैलकुलेशंस थी वो मैंने आपको उस वीडियो में एक्सप्लेन कर दी थी। अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं मौसम के ऊपर। सूर्य ग्रहण के प्रभाव मौसम के ऊपर कैसे रहने वाले हैं, कब, कहां और कैसे भूकंप के झटके देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ यहां पर क्या रहेगा आने वाले समय में ग्रहों का प्रभाव, आंधी, तूफान और गर्मी का क्या रहेगा हाल, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। देखिए, जिस तरह से कुंडली आपको देखने को मिल रही है, मिथुन लग्न की यहां पर कुंडली बनी हुई है। सूर्य ग्रहण ट्वेंटियथ ऑफ अप्रैल 2023 की कुंडली है, नौ बजकर बयालीस मिनट की कुंडली है। आप सभी अपने मोबाइल में बना करके भी देख सकते हैं। और मिथुन लग्न की कुंडली यहां पर दिखाई देती है। मिथुन लग्न की कुंडली में अपने आप में ये दिखाई देता है कि कहीं ना कहीं तेज हवाओं का रुख यहां पर काफी ज्यादा रहेगा और तेज हवाओं के रुख की वजह से परेशानियां काफी ज्यादा बढ़ते हुए नजर आएंगी, ये बिल्कुल क्लियरली दिखाई देता है। साथ ही साथ टेम्परेचर बहुत ज्यादा इंक्रीज होता हुआ नजर आएगा। देखिए क्या है, अगर आप इसको ध्यान से समझेंगे तो देवगुरु बृहस्पति, जब हम सूर्य, सूर्य ग्रहण की कुंडली देख रहे हैं तो देवगुरु बृहस्पति यहां पर विराजमान हैं, केंद्र में विराजमान है, अपनी स्वराशि में विराजमान है और ठीक एक दिन बाद देवगुरु बृहस्पति यहां से मेष में यहां पर ट्रांजिट कर जाएंगे। और मेष में आप ऑलरेडी देख रहे हैं कि अभी चार ग्रह यहां पर ऑलरेडी हैं, सूर्य, राहु, बुध और चंद्रमा ऑलरेडी बैठे हुए हैं। अब मेष जो है यहां पर इस राशि में चार ग्रहों का एक साथ बैठ जाना, सूर्य का उच्च का होकर के खराब हो जाना, चंद्रमा का अपने आप में नेगेटिव हो जाना, बुध का राहु के साथ मिलकर के अपने आप को प्रबल बना देना और राहु का इन सब के साथ मिलकर इन सब का एडवांटेज ले लेना, ये काफी ज्यादा गंभीर स्थिति पैदा करता है। और मेष में ये जो ग्रह स्थिति है ये बताती है कि आने वाले समय में कुछ बड़ी घटना यहाँ पर घटते हुए नजर आएगी, कुछ बड़ी आप कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा गंभीर घटना यहाँ पर घट सकती हैं।
गंभीर घटना में अगर हम यहाँ पर कैलकुलेशन करें तो किस तरह की घटनाएँ घट सकती हैं। देखिए 20 तारीख को यहाँ पर ग्रहण है, नोट कर लीजिएगा प्लीज इस बात को। 20 तारीख को यहाँ पर ग्रहण है और आने वाले पाँच दिन 25 तारीख तक का जो समय रहेगा, इस 25 तारीख तक के बीच में कहीं ना कहीं बड़े भूकंप की आशंकाएँ यहाँ पर दिखाई देती है। खासकर 22, 23 का जो टाइम रहेगा, 22 और 23 तारीख का जो टाइम फ्रेम रहेगा, ये दक्षिण पूर्व दिशा मतलब कि साउथ ईस्ट डायरेक्शन में कहीं बड़े भूकंप को इंडिकेट करता है। अब साउथ ईस्ट डायरेक्शन में अगर हम देखें यहाँ पर तो साउथ से ईस्ट की तरफ जब आप जाते हैं तो आपके लिए क्या-क्या जगह पड़ती है। यहाँ पर इंडोनेशिया से लेकर के जापान के एरिया में कहीं ना कहीं बड़े भूकंप के झटके दिखाई देते हैं। इस तरह के योग यहाँ पर बन रहे हैं। साथ ही साथ इस डायरेक्शन में अगर देखा जाए तो तेज हवाओं का रुख रहेगा, बहुत ज्यादा वेदर में चेंजेस देखने को मिलेंगे और कुछ जगहों पर तो बारिश की भी संभावनाएँ यहां पर दिखाई देती है। तो ये एक बहुत बड़ा रोल यहां पर ग्रहों का दिखाई देता है। ठीक इसके अपोजिट डायरेक्शन में अगर हम यहां से एक एंगल देखें और ठीक इसके अपोजिट पे यहां पर देखें तो इस एरिया में आप कह सकते हैं कि बहुत तेज गर्मी दिखाई देती है और बहुत तेज गर्मी की वजह से हम सभी कह सकते हैं कि राजस्थान, पंजाब, दिल्ली, भारत के उत्तर उत्तर पश्चिम दिशा में अगर हम यहां पर देखें तो भयंकर गर्मी दिखाई देगी, बहुत तेज यहां पर गर्मी बढ़ते हुए नजर आएगी। इसी तरह से आसाम और पश्चिमी बंगाल की तरफ देखा जाए तो मौसम और भी ज्यादा खराब होता हुआ नजर आएगा और उड़ीसा में कहीं ना कहीं परेशानियां बढ़ते हुए नजर आएंगी। ये बिल्कुल क्लियर कैलकुलेशन दिखाई देती है। मौसम का जो प्रभाव है, ऑस्ट्रेलिया में परेशानियां देगा, इंडोनेशिया में परेशानियां देगा, न्यूजीलैंड में किसी भी तरह की घटनाएं घट सकती हैं। भारत में अगर देखें तो उड़ीसा में परेशानियां थोड़ी सी बढ़ते हुए नजर आएंगी, आसाम की तरफ परेशानियां थोड़ी सी बढ़ते हुए नजर आएंगी। इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं। इस वजह से देखा जाए तो ये जो डायरेक्शन है, ये जो समय है, ये डेफिनेटली वेदर को लेकर के काफी ज्यादा परेशानी दिखाता है। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो सूर्य ग्रहण की जो एक कुंडली है, इस सूर्य ग्रहण की कुंडली का जो प्रभाव है यह आने वाले चार महीनों तक कहीं ना कहीं दिखाई देता है। और आने वाले चार महीनों तक दिखाई देने की वजह से यहाँ पर मैं दो चीजें आपको मैं जरूर कहूंगा कि आने वाले चार महीने हम कहीं ना कहीं शिफ्ट हो जाएंगे, नॉर्थ से साउथ की तरफ शिफ्ट होते हुए नजर आएंगे, नॉर्थ पोल से साउथ पोल हम जाएंगे। चंद्र ग्रहण जब आएगा तो उसका एक बड़ा प्रभाव देखने को मिलेगा और चंद्र ग्रहण के लगते ही समुद्र में भारी उछाल होना यहां पर दिखाई देगा। ये बात बिल्कुल क्लियर है, ये बात मैंने पहले भी अपने वीडियो में कही है। आने वाले समय में चंद्र ग्रहण की कुंडली भी आप सभी को दिखाऊंगा और उसके ऊपर भी सारी कैलकुलेशंस करूंगा। फिर अभी मैंने कुछ नई कैलकुलेशंस और शुरू करी हैं आपके लिए, जो हम पूर्णिमा और अमावस्या को लेकर के करने वाले हैं। इसके साथ ही मैं अमावस्या की कैलकुलेशंस भी आपको बता रहा हूं कि ये जो अमावस्या का दिन है और ये जो अमावस्या की शुरुआत हुई है, वैशाख की अमावस्या का जो एक माहौल है, ये कहीं ना कहीं आने वाले पंद्रह दिन मतलब कि पूर्णिमा से पहले पहले का जो समय है, ये अशांति का माहौल पैदा करता है। खासकर यहां पर देखा जाए चौबीस अप्रैल से पहले का समय मतलब कि आने वाले चार दिन का और समय जो है, ये बड़ी घटनाओं को, बड़ी परेशानियों को, बड़े घोटालों को कहीं ना कहीं इंडिकेट करता हुआ नजर आता है। इसके बाद का समय जो रहेगा वो धीरे-धीरे बैलेंस करता हुआ नजर आएगा।
और धीरे धीरे चीजें थोड़ी सी बेहतर होते हुए नजर आएंगी। मई का महीना बहुत कुछ लेकर के आ रहा है। मई के महीने की भी कैलकुलेशंस आपको कुछ अलग तरीके से मैं दिखाऊंगा, अलग तरीके से मैं बताने की कोशिश करूंगा, जहां पर आपकी अपनी राशि में क्या-क्या चीजें घटने वाली हैं, क्या-क्या चीजें होने वाली हैं, वो सारी चीजें आपको कैलकुलेट करके मैं एक्सप्लेन करने का कोशिश यहां पर जरूर करूंगा। बट अभी मैं आप सभी को दो तीन चीजें जो कि इस कुंडली में दिखाई देती है वो एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए, ये कुंडली बहुत क्लियर इंडिकेट करती है कि बच्चों को परेशानियां हैं, ये बात ध्यान रख लीजिएगा। ये कुंडली बहुत क्लियरली इंडिकेट करती है कि महिलाओं को थोड़ा सा ध्यान रखकर चलने की जरूरत है। खासकर अगर आप गर्भवती महिलाएं हैं तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयरफुल यहां पर रहने की जरूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको परेशानियां बढ़ते हुए नजर आएगी, इस तरह के योग बन रहे हैं तबीयत में, सेहत में। और खासकर अगर मैं इस कुंडली को कैलकुलेट करता हूं तो लोअर बॉडी पार्ट पे परेशानियां मुझे ज्यादा दिखाई देती हैं। लोअर बॉडी पे परेशानियों की वजह से आप सभी की सेहत पर परेशानियां ना आए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहां पर एक और चीज का ध्यान रखिएगा, हार्ट अटैक के केसेस बहुत ज्यादा बढ़ते हुए नजर आने वाले हैं। खासकर आने वाला मई का महीना हार्ट अटैक को, हार्ट अटैक के केसेस को काफी ज्यादा इन, इंडिकेट करता है। बहुत क्लियरली यहां पर दिखाई देता है कि हार्ट अटैक जो है वो कहीं के राइज करता हुआ नजर आएगा और सडन हार्ट अटैक के केसेस यहां पर दिखाई देते हैं। सो मौसम बदल रहा है, हवाएं बदल रही हैं, वेदर में टेम्परेचर बदल रहा है, गर्मी भयंकर पड़ेगी बट अनस्टेबल गर्मी रहेगी, जहां पर गला ज्यादा सूखेगा, शरीर को पानी की जरूरत ज्यादा रहेगी, पानी की कमी महसूस करेंगे, बारिश फ्लक्चुएट होती हुई नजर आएंगी और धीरे धीरे आगे का पूरा का पूरा वेदर जो है वो पूरा का पूरा वेदर अनस्टेबल वेदर यहां पर देखा जाएगा। पानी ऐसा आएगा कि यहां पर काफी ज्यादा परेशानियों को लेकर के आ रहा है। और शुरुआत शुरुआत से मैं कह रहा हूं कि ये पूरा साल पानी को लेकर के परेशानियों का साल, ये पूरे साल में पानी की वजह से परेशानियां हैं, पानी तबाही लाएगा और पानी ही कहीं ना कहीं सेंट्रल पॉइंट बनता हुआ नजर आएगा। इसीलिए पानी का सदुपयोग करना, पानी का सही इस्तेमाल करना आप सभी को सीख लेना चाहिए। पानी को वेस्ट ना करें, इस बात का ध्यान रखिए। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट, गर्मी भयंकर पड़ रही है, हम इंसान हैं, हमारा गला सूख जाएगा, हम उठ करके पानी ले लेंगे और पी लेंगे, बट हमारे घर के बाहर पशु पक्षी जानवर रहते हैं, वो पानी के लिए तरस जाएंगे। 40-50 डिग्री का टेम्परेचर होने वाला है, यहाँ पर भयंकर लू चलने वाली है, यहाँ पर तेज हवाएं चलने वाली हैं। अपने घर के बाहर थोड़ा सा किसी के लिए पीने के पानी की व्यवस्था करके रखें, चाहे वो कोई पैदल चलता हुआ राहगीर क्यों ना हो, चाहे फिर कोई जानवर ही क्यों ना हो। तो इसीलिए अपने घर के बाहर अपनी इच्छा के अनुसार और अपनी सामर्थ्य के अनुसार जितना आप पानी की व्यवस्था दूसरों के लिए कर सकते हैं, प्लीज करने का प्रयास करिएगा, ताकि सभी को इससे फायदा मिले और सभी इससे अपने आप को थोड़ा सा राहत महसूस दे पाए और आप सभी इससे पुण्य कमा पाएंगे। तो अमावस्या पर इस शुभ कार्य की अगर शुरुआत कर ली जाए तो इससे अच्छा और कुछ हो ही नहीं सकता, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। उम्मीद करता हूं कि आप सभी इस वेदर में अपने आप को बैलेंस करेंगे, इस मौसम का पूरा पूरा फायदा उठाएंगे।
और ये समय हिल स्टेशन पर जाने का नहीं है, खासकर ये अप्रैल अप्रैल का महीना वेट कर लीजिएगा, उसके बाद चाहें तो जाइएगा। आगे की जानकारी मैं और एक्सप्लेन करूँगा कि कौन सी राशि के लोग जा सकते हैं, कौन सी राशि के लोग ना जाएँ, सारी चीजें आपको बताऊँगा ताकि आप सभी को पहले से ही प्रिकॉशंस लेने का मौका मिल जाए। उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।